हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, तेलंगाना के सिकंदराबाद से कर्नाटका के यशवंतपुर के बीच में एक vande bharat train शुरू होने जा रही है और इसका रूट टाइम टेबल स्टॉपेज निकलकर सामने आ चुका है और आप लोगों ने थंबनेल और टाइटल में पढ़ ही लिया है, 20 मई के दिन इसका इनॉग्रेशन होने वाला है। माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी इसको हरी झंडी दिखाकर रवाना करने वाले हैं। तो बस आज की इस वीडियो में आप लोगों को इसका टाइम टेबल स्टॉपेज रूट के बारे में जानकारी देने जा रहा हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों को बताना चाहूँगा, हम लोग एक एक्चुअल बेस को लेकर वीडियो पर सोचते हैं, विचार करते हैं, उसके बाद एक कंक्लूजन निकल कर आता है जिस पर हम लोग फिर से डिस्कशन करते हैं और उसके बाद आप लोगों के साथ वीडियो को शेयर करते हैं। तो कुछ गलतियां हो जाएं तो उसको भी माफ़ किया करिए और उसके साथ में वीडियो में जो भी चीज़ बताई जाए उसको पहले दिमाग से सोचिए। चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी इस अपडेट को। तो दोस्तों, सिकंदराबाद से यशवंतपुर के बीच में ये vande bharat train 20 मई को शुरू हो सकती है। इसमें ये जो vande bharat train है ये 618 किलोमीटर के डिस्टेंस को लगभग 7 से 8 घंटे में कवर करेगी और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो राजधानी एक्सप्रेस है उसको लगभग 12 घंटे का टाइम लग रहा है, लेकिन ये 7 से 8 घंटे में vande bharat कवर कर देगी। आइए बात करते हैं इस vande bharat train के रूट के बारे में। इसका रूट जो है हम लोग दो सेक्शन में बांट कर समझेंगे, समझने में आसानी होगी। दोस्तों, सिकंदराबाद से गुंटाकल के बीच का अगर रूट देख लें तो इस पर दो रूट से ट्रेनें आती जाती हैं। एक तो यहाँ पर रायचूर वाला रूट है और एक गढ़वाल वाला रूट है। तो यहाँ पर अगर रायचूर वाले रूट से अगर देखा जाए तो सिकंदराबाद से रायचूर के बीच का जो स्पीड लिमिट है वो 130 किलोमीटर पर आवर का है और सिकंदराबाद से गुंटाकल रायचूर वाया रायचूर वाला जो रूट है ये डबल इलेक्ट्रीफाइड लाइन है। और वहीं अगर हम लोग सिकंदराबाद काचेगुड़ा गढ़वाल कुरनूल सिटी धोन जंक्शन वाला अगर रूट देखें तो यहाँ पर ये जो रूट है ये महबूब नगर तक सिकंदराबाद से पूरा डबल इलेक्ट्रीफाइड लाइन का है और उसके बाद महबूब नगर से लेकर पूरा धोन जंक्शन तक यानी बीच में गढ़वाल कुरनूल सिटी ये मेजर स्टेशन आते हैं, तो ये पूरा सिंगल इलेक्ट्रीफाइड लाइन पर है और उसके बाद धोन जंक्शन से गुंटाकल जंक्शन तक ये डबल इलेक्ट्रीफाइड लाइन है। तो यहाँ पर आप लोग समझ सकते हैं कि ये जो गढ़वाल सिटी कुरनूल सिटी वाला रूट है इस पर स्पीड लिमिट 110 किलोमीटर पर आवर की रहेगी, लेकिन ये शॉर्ट रूट पड़ेगा। और वहीं ये जो रायचूर वाला रूट है इस पर स्पीड लिमिट 130 किलोमीटर पर आवर की रहेगी, लेकिन ये लॉन्ग रूट पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर जो गढ़वाल कुरनूल सिटी वाला रूट है अगर इस रूट से ट्रेन को चलाया जाए vande bharat को तो 618 किलोमीटर का डिस्टेंस पड़ेगा और वहीं अगर रायचूर वाले रूट से चलाया जाए तो 700 किलोमीटर का डिस्टेंस पड़ेगा। दोस्तों, कुछ ट्रेनें तो यहाँ पर गुंटाकल से हुबली की तरफ निकल जाती हैं, उसके बाद यशवंतपुर पहुंचती हैं, लेकिन यहाँ पर सबसे शॉर्ट रूट ये धर्मावरम पेनुकोंडा वाला है। तो आइए इस रूट पर अब बात करते हैं। गुंटाकल से यशवंतपुर के बीच में गुंटाकल से धर्मावरम तक का जो रूट है वो डबल इलेक्ट्रीफाइड लाइन का है। उसके बाद धर्मावरम जंक्शन से लेकर पेनुकोंडा जंक्शन के बीच में ये जो रूट है ये सिंगल इलेक्ट्रीफाइड लाइन का है, डबलिंग का काम यहाँ पर चल रहा है। और उसके बाद आप लोग देखेंगे तो पेनुकोंडा से लेकर पूरा यशवंतपुर तक का रूट डबल इलेक्ट्रीफाइड लाइन है। आइए अब मेजर स्टेशंस के ऊपर बात करते हैं। तो सिकंदराबाद के बाद Kacheguda, Kurnool city, Gadwal, Dhone junction, Guntakal junction, dharmavaram junction, Penukonda junction और उसके बाद ये लहंका जंक्शन और उसके बाद यशवंतपुर जंक्शन। तो ये मेजर स्टेशन है। अब सिकंदराबाद से यशवंतपुर के बीच में इनमें से कुछ स्टेशन चुने जाएंगे जो इस vande bharat train के हॉल्ट्स होंगे। सात घंटे का समय लगेगा। तो टाइम टेबल और रूट आप लोगों को कवर करवा दिया है। स्टॉपेज एक्सपेक्टेड बताए हैं, इसके बारे में और जानकारी निकल के आएगी तो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। और बाकी जानकारी तो यही है कि ये 20 मई को इनॉग्रल होगा, लेकिन फिलहाल में अभी इसका रेक नहीं निकल कर आया है। बहुत जल्द ही दो नए रेक आने वाले हैं vande bharat के और देखने वाली बात होगी किस जोन को दिया जाएगा। और साथ ही में ये जो vande bharat train है सिकंदराबाद से यशवंतपुर के बीच में, इसमें होंगे एग्जीक्यूटिव क्लास और चेयर कार वाले कोचेस। तो बस आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही अपडेट्स अपने चैनल पर मिलती रहती है। वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं बहुत जल्द ऐसी ही ढेर सारी अपडेट्स के साथ। आज की अपडेट में इतना ही रखते हैं। जब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद and God bless you all.